हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity पे स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मार्च का मंथ खत्म हो गया और अप्रैल का मंथ स्टार्ट हो गया, यानी न्यू फाइनेंशियल ईयर का शुरुआत हो गया। और इस फाइनेंशियल ईयर में बहुत सारे IPO market में डेब्यू करने को तैयार है, यानी मार्केट में एंट्री करने को तैयार है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कौन-कौन सा आईपीओ है जो आपको अप्रैल के मंथ में मार्केट में एंट्री कर सकता है, दलाल स्ट्रीट में डेब्यू करने को कौन-कौन से कंपनी तैयार है, उन सारे कंपनी के बारे में हम यहाँ पे इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। तो अप्रैल के मंथ में जो पहला IPO market में एंट्री करने को तैयार है वो है आपका LIC IPO. LIC IPO की बात करें तो ये आपका मार्च के मंथ में ही मार्केट में डेब्यू करने को तैयार था, लेकिन रशिया यूक्रेन के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट था उसके कारण से मार्केट में ज़बरदस्त सेल ऑफ देखने को मिला था, जिसके कारण से गवर्नमेंट को इसको पोस्टपोन करना पड़ा था। अब यहाँ पे उम्मीद है कि आईपीओ आपको अप्रैल के मंथ में यानी अप्रैल मंथ के सेकेंड हाफ में मार्केट में एंट्री करने को तैयार है, मार्केट में डेब्यू करने को तैयार है। अगर हम यहाँ पे LIC IPO की बात करें तो ये इंडिया का बिगेस्ट आईपीओ रहने वाला है, क्योंकि इसका आईपीओ साइज आपका 65,000 करोड़ से लेके 75,000 करोड़ का रहने वाला है। अगर हम यहाँ पे LIC IPO की बात करें तो इसका प्राइस बैंड अभी अनाउंस नहीं हुआ और उम्मीद है कि बहुत जल्द इसका प्राइस बैंड भी अनाउंस हो जाएगा। और LIC IPO ये इंडिया का one of the biggest life insurance company है और इसके साथ साथ ये इन्वेस्टमेंट कंपनी है, इसका इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर हम LIC IPO के इंश्योरेंस फील्ड में मार्केट शेयर की बात करें तो इसका मार्केट शेयर लगभग आपका 69% का मार्केट शेयर है। तो इससे आप इसके डोमिनेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं इंश्योरेंस सेक्टर में। और LIC IPO बहुत जल्द मार्केट में क्यों आ सकता है, इसके पीछे भी रीजन है, क्योंकि गवर्नमेंट का जो डी इन्वेस्टमेंट का प्लान है 78,000 करोड़ का, उसमें से 68,000 करोड़ आपका LIC IPO ही देगा, यानी लगभग 80 से 90% जो गवर्नमेंट का डिसइन्वेस्टमेंट का प्लान है वो सिर्फ LIC IPO ही पूरा करके देने जा रहा है। इसलिए गवर्नमेंट यहाँ पे ज़्यादा वेट नहीं करेगा और अप्रैल के मंथ में ही LIC IPO आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। उसके बाद नेक्स्ट आईपीओ जो आपका अप्रैल के मंथ में एंट्री करता हुआ दिख सकता है वो है आपका hexagon nutrition IPO. शायद आपने इसका नाम नहीं सुना होगा, लेकिन ये भी IPO APRIL के मंथ में आ सकता है, इसके भी चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे अगर हम hexagon nutrition की बात करें तो ये आपका मुंबई बेस्ड कंपनी है, लेकिन ये इंडिया का one of the leading brand है इन वेलनेस और क्लिनिकल न्यूट्रिशन के फील्ड में। और इसका जो इन्वॉल्वमेंट है, इसका इन्वॉल्वमेंट है न्यूट्रिशन प्रोडक्ट के रिसर्चिंग में, डेवलपिंग में और मार्केटिंग में इसका इन्वॉल्वमेंट है। और इसका जो प्रेजेंस है ना सिर्फ इंडिया में बल्कि इसका ग्लोबल प्रेजेंस है। और अगर आप ग्लोबल प्रेजेंस के बारे में जानेंगे तो आप रियली सरप्राइज हो जाएंगे। इसका इंडिया के अलावा seventy seven zero seventy countries में इसका प्रेजेंस है, including South Africa, Malaysia, Ethiopia, France, Ghana, Indonesia, Kenya, Brazil, इसके अलावा और भी कई सारे कंट्रीज में इसका प्रेजेंस है। तो इसका आप ग्लोबल प्रेजेंस भी देख सकते हैं और ये इंडिया का one of the leading wellness और क्लिनिकल न्यूट्रिशन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में से आती है। और अगर हम इसके आईपीओ साइज की बात करें तो ये आपका 600 करोड़ का आईपीओ लाने जा रहा है, यानी ये अपने आईपीओ से 600 करोड़ का पैसा रेज करने जा रहा है और इसका भी IPO APRIL मंथ के सेकेंड हाफ में आ सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट आईपीओ जो आपको अप्रैल के मंथ में आता हुआ दिख सकता है वो है आपका OYO IPO. ये काफ़ी पॉपुलर आईपीओ है और इस आईपीओ का भी काफ़ी दिनों से इंतजार किया जा रहा था। यहाँ पे अगर हम ओयो की बात करें तो ये इंडिया का one of the leading startup है इन हॉस्पिटैलिटी सेगमेंट में और इसका जो फोकस है मेनली न्यू एज टेक्नोलॉजी पे इसका बहुत ज़्यादा फोकस है। अकॉर्डिंग टू OYO IPO डीआरएसपी इसका जो आईपीओ साइज रहने वाला वो होगा 8,430 करोड़ का। लेकिन जो अभी रिसेंट न्यूज आ रहा है उसमें ये आ रहा है कि ये अपना आईपीओ साइज घटा सकता है और अपना आईपीओ साइज 50% से घटा सकता है, यानी अब इसका जो आईपीओ साइज रह जाएगा वो रह जाएगा 4,200 करोड़ का इसका आईपीओ साइज रह जाएगा। और ओयो अपने कस्टमर्स को शॉर्ट स्टे एकोमोडेशंस काफ़ी चीप प्राइस पे अवेलेबल करवा के दे रहा है सिंस 2012। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, ये कंपनी जब से बना है तब से अभी तक एक बार भी प्रॉफिट में नहीं आया है। और आपने देखा ये कि लॉस मेकिंग कंपनी का रिसेंट आईपीओ में क्या हाल हुआ है। तो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जो कंपनी अपना आईपीओ लाने जा रहा है वो आपका लॉस मेकिंग कंपनी है या फिर प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। अगला आईपीओ जो आपको अप्रैल के मंथ में आता हुआ दिख सकता है वो है आपका delhivery IPO. ये भी इंडिया का काफ़ी पॉपुलर और वेल नोन ब्रांड है जो कि काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। डिलीवरी की बात करें तो ये आपका लॉजिस्टिक फील्ड की कंपनी है और अकॉर्डिंग टू डीआरएसपी जो इसने सेबी को फाइल किया था फर्स्ट नवंबर 2021 को, ये जो आईपीओ लाने जा रहा है वो 7,460 करोड़ का आईपीओ लाने जा रहा है, जिसमें से 5,000 करोड़ का फ्रेश इशू होगा और बाकी बचा 2,460 करोड़ का ओएफएस रहने वाला है। और आईपीओ के बाद इसका जो वैल्यूएशन हो जाएगा वो 6 बिलियन से लेके 6.5 बिलियन के करीब इसका वैल्यूएशन हो जाएगा। और ये जो है ये आपका Gurugram based logistic and service provider company है। तो इसका आईपीओ भी अप्रैल के मंथ में आ सकता है, इसके भी चांसेस हैं। नेक्स्ट आईपीओ जो आपका अप्रैल के मंथ में आ सकता है वो है Ola IPO. ओला का आपने अभी रिसेंट नाम भी सुना होगा और इसने इलेक्ट्रिक स्पेस में भी अपना एंट्री किया और अपना ये इलेक्ट्रिक स्कूटर भी बनाया। तो इस लिहाज से भी इसको यहाँ पे थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलता हुआ दिख सकता है क्योंकि ये इलेक्ट्रिक स्पेस में भी एंट्री किया है। तो यहाँ पे अगर हम ओला के बिजनेस मॉडल की बात करें तो ये इंडिया का one of the largest mobility platform है और इसका ग्लोबल लीडर्स में भी प्रेजेंस है। इस, इसके अगर हम सर्विसेज की बात करें तो इंडिया में इसका जो सर्विसेज है वो 250 सिटीज़ में सर्विसेज है इंडिया में, और इंडिया के बाहर भी इसका प्रेजेंस है, न्यूजीलैंड, यूके और ऑस्ट्रेलिया में भी इसका प्रेजेंस है। वहीं नेक्स्ट आईपीओ जो आपको अप्रैल के मंथ में आता हुआ दिख सकता है वो है आपका GO AIR का आईपीओ। GO AIR की बात करें तो ये इंडिया का one of the fastest growing ultra low cost carrier है जो कि काफ़ी चीप प्राइस पे टिकट अवेलेबल करवा के देता है और इसके लिए लोग GO AIR को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो अगर हम GO AIR के मार्केट शेयर की बात करें तो इसका फाइनेंशियल 2018 में मार्केट शेयर था 8.8 परसेंट करीब, लेकिन 2020 में इसका मार्केट शेयर इंक्रीज होके हो गया 10.8 परसेंट, यानी दो साल में इसने अपना 2 परसेंट मार्केट शेयर इंक्रीज कर लिया, जबकि यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा कंपटीशन है। तो यहाँ पे अगर हम GO AIR के ट्रैवल डेस्टिनेशन की बात करें तो इंडिया में इसके पास 28 डेस्टिनेशन है, जबकि ग्लोबली ये 9 डेस्टिनेशंस पे भी अपना फ्लाइट रन करता है। तो GO AIR की बात करें तो इससे पहले इसका नाम था गो फर्स्ट। मई 2021 में इसने अपना नेम चेंज करके गो फर्स्ट से GO AIR कर लिया। तो अगर हम इसके एयरपोर्ट प्रेजेंस की बात करें तो इंडिया में जितने भी क्रूशियल एयरपोर्ट हैं इन सब पे इसका प्रेजेंस है, such as New Delhi, Mumbai, Ahmedabad, Pune, इस तरह के जितने भी एयरपोर्ट्स हैं जहाँ पे आपको लोग ज़्यादा दिखते हैं इन सब पे GO AIR का प्रेजेंस है। तो ये सिक्स आईपीओ आपको अप्रैल के मंथ में आता हुआ दिख सकता है और इसके डेट में कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं। अगर डेट में कुछ चेंज होता है मैं आपको फ्रेश वीडियो बना के उसका अपडेट दे दूंगा। इसके अलावा और भी आईपीओ है जो बहुत जल्द आपको मार्केट में डेब्यू करने को तैयार है, बहुत जल्द दलाल स्ट्रीट में एंट्री करने को तैयार है। उस आईपीओ का भी आपको नाम मैं बता देता हूँ। तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो, फार्म इजी है, बजाज एनर्जी है, भारत एफआईएच है, इमिक्योर फार्मा है, Go Airlines, Boat Electronic, Droom Technology, Jana Small Finance Bank, MobiKwik, इस तरह के और भी बहुत सारे आईपीओ हैं जो आपको अप्रैल या नहीं तो अगले एक दो महीने में मार्केट में एंट्री करने को तैयार है, मार्केट में डेब्यू करने को तैयार है। तो इस तरह के और ज़्यादा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल पे इसके अलावा और भी बहुत सारे कंटेंट आपको मिलेंगे जो कि आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट में हेल्प करेगा। चाहे आप बिगनर्स हो या फिर एडवांस लेवल का कंटेंट चाहिए, आपको सारा कुछ हमारे यूट्यूब चैनल equity2commodity पे मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।